नेपाल में बारिश से महराजगंज की नदियाँ उफान पर है। महराजगंज में नारायणी, राप्ती, रोहिन डांडा, प्यासी नदी का जलस्तर बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में यहाँ के लोगों को एक बार फिर बाढ़ का डर सता रहा है। नेपाल से निकलने वाला महाव नाला भी अब खतरे से 5 सेंटीमीटर ऊपर बह रहा है। बता दें कि ये वही महाव नाला है जो अभी नेपाल से निकलकर महाराजगंज को आता है। उसी पर बने महान नाले पर दो जगह तक बंद टूट बाँध टूट जाता है। सैकड़ों एक फसलें जलमग्न हो जाती हैं। गाँव में पानी घुस जाने से आसपास के लोगों में दहशत है। तो लगातार बारिश और नेपाल से जिस तरह से महाव नाला, जिसमें से लगातार पानी की निकासी जो है वो इन इलाकों में होती है, चाहे राप्ती की बात करें, नारायणी की बात करें, महाराजगंज में रोहिन डांडा की बात करें, तो जलस्तर लगातार बढ़ रहा है और ये बढ़ता जलस्तर अब लोगों की परेशानियों को बढ़ा रहा है। और जियाउद्दीन महाराजगंज से हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। जियाउद्दीन, क्या अभी जो जैसे कि लोग यहाँ पर बहुत काफी परेशान है, लगातार जो बाढ़ का स्तर है वो बढ़ रहा है, अंदर ग्रामीणों ग्रामीण जो है वो काफी परेशान है, कुछ प्रशासन की तरफ से मदद अभी तक और क्या स्थिति है वहाँ पर?
देखिए, आपको बता दूँ, जिस तरह से नेपाल में पिछले 24 घंटों से लगातार बारिश हो रही है, वो पानी महाराजगंज में आता है। जैसे महाराजगंज में जो प्रमुख नदियाँ हैं, नारायणी, राप्ती, रोहिन, डांडा और प्यासी नदियाँ, उनका जलस्तर लगातार बढ़ रहा है।
हम्म।
आपको बता दें कि जो महाव नाला है उसमें जो है नेपाल का पानी आता है। महाव नाले पर बना तटबंध दो जगह टूट जाता है, सैकड़ों एकड़ फसलें जलमग्न हो जाती हैं, गांव में भी पानी जाने लगता है। लेकिन प्रशासन जो है, जो वादे करता है, जो दावे करता है प्रशासन, वो अब जो है फेल नजर आ रहा है।
ग्रामीणों के कितने करीब खतरा अभी जियाउद्दीन नजर आ रहा है?
देखिए, आपको बता दूँ कि जो ये महाव नाला था जो नेपाल से निकलकर जिसमें पानी आता है, वो उसके बने तटबंध दो जगह टूट जाता है, गांव में पानी चला जाता है।
हम्म। हम्म।
गांव में पानी जाने से जो महाव नाले का पानी है वो पाँच सेंटीमीटर खतरे के निशान से ऊपर बह रहा है। अब ग्रामीणों में काफी भय व्याप्त है, लेकिन सिंचाई विभाग और जिला प्रशासन दावे तमाम करता है, बड़े-बड़े दावे करता है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जब बाढ़ आता है, पानी का समय आता है, तब जो है बंधों का मरम्मत कार्य कराया जाता है। और जाहिर तौर पर जब पानी, जो बरसात होती है, मिट्टी नहीं होती है, वो मिट्टी पानी में बह जाता है, तो कहीं ना कहीं ग्रामीणों को ये देख करके बड़ा डर सता रहा है।
लेकिन जियाउद्दीन, ये बताइए, अब अभी देखा जाए तो खतरा पास ही है, आने वाले दिनों में क्या स्थिति होगी इसको लेकर कोई अभी जान नहीं सकता है, लेकिन प्रशासन की तरफ से क्या आने वाले वक्त के लिए पहले से ही प्रिपरेशन जो है, तैयारियां जो हैं वो दिख रही हैं? क्या सुरक्षित स्थानों पर इन ग्रामीणों को पहुंचाने की कोशिश की जा रही है वहां पर?
देखिए, आपको बता दूं, जिस तरह से नेपाल का पानी आ रहा है, लगातार उस पर सिंचाई विभाग नजरें बनाए हुआ है। रातों में जाग करके सिंचाई विभाग उस पर जो है लगातार टकटकी लगाए हुआ है। जैसे ही जलस्तर उसका बढ़ेगा, ग्रामीणों को रिहायशी इलाकों में पहुंचाया जाएगा। हालांकि अभी जलस्तर तो बढ़ रहा है, लेकिन खतरे के निशान से थोड़ा ऊपर है। तो ऐसा माना जा रहा है कि नेपाल में जब बारिश थोड़ा कम हो जाएगा तो यहाँ भी थोड़ी सी आराम मिल जाएगी।
हम्म
लगातार सिंचाई विभाग जो है उन क्षेत्रों का निरीक्षण कर रहा है, दौरा कर रहा है, लगातार मिट्टी डाला जा रहा है और उसकी जो है बराबर समय से निगरानी किया जा रहा है, ताकि महराजगंज में 2017 की तरह फिर वो बाढ़ का मंजर लोग न देख सके।
जी। हम्म। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका जियाउद्दीन हमारे साथ जुड़ने के लिए।